हेलो स्टूडेंट, तो आज हम लोग करने वाले हैं एमसीक्यू जो कि फिजिक्स फर्स्ट सेमेस्टर स्टूडेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और ये टॉपिक वाइज हो रहा है। तो पहला आपका यूनिट एंड मेजरमेंट है। तो पहला एमसीक्यू आप यहाँ पर देख सकते हैं क्योंकि एमसीक्यू बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे स्टूडेंट पास या फेल हो सकते हैं। मीन्स ट्वेंटी टू सिक्सटीन मार्क्स का एमसीक्यू आता है जिसको बच्चे इग्नोर कर देते हैं। तो चलिए इसको पढ़ते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे बाहर आपका कुछ नहीं आएगा। तो पहला क्वेश्चन है, according to SI unit mass of a substance is measure in. तो मास ऑफ ए सब्सटेंस कैसे मेजर करते हैं एसआई में? तो ये आपका क्या है, किलोग्राम। तो ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका है, in the given option the secondary fundamental unit is. तो हम लोग को पता है कि सात आपका फंडामेंटल यूनिट है और उनसे जो मिलके बनता है वो सेकेंडरी फंडामेंटल यूनिट होता है। तो यहाँ पर आपका सेकेंडरी फंडामेंटल यूनिट क्या है, लुमिनस इंटेंसिटी। तो यहाँ पर आपको टिक किया गया है, वो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, the plane angle and the solid angle are. तो प्लेन एंगल और सॉलिड एंगल आपका क्या है, सप्लीमेंट्री यूनिट्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, the unit of luminance, luminance is. तो लुमिनेंस का यूनिट क्या हो जाएगा, candela per square metre. Option number B आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, by the surface the solid angle subtended at the centre of sphere whose area is equal to the surface of the radius of the sphere is known as. तो ये आपको ध्यान रखना है कि द, जो सरफेस होगा, सॉलिड एंगल एक सरफेस बनाएगा तो उसका आपको किसके बराबर होगा, वो स्टेडी रेडियन के बराबर होगा वो। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, whose area is equal to the surface of a radius of sphere is known as steady radian, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, at the centre the plane angle subtended by arc of a circle equal to the radius of the circle is known as. तो ऐसा एंगल जो कि प्लेन एंगल के द्वारा सबटेंडेड हो रहा है और आर्क ऑफ ए सर्किल के बराबर है, उसको क्या बोलेंगे, radian, option number D. Next है, another name of fundamental unit is. तो फंडामेंटल यूनिट को हम लोग और भी किस नाम से बोलते हैं, तो उसको हम लोग बोलते हैं बेस यूनिट के नाम से। तो बस आपको ये वीडियो को आपको बस सुनना है जिससे आपको याद हो जाएगा। नेक्स्ट आपका, which of the following metric prefix could replace ten to the power नाइन, तो माइनस नाइन है यानी कि नैनो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। इजीली आप लोग यहाँ से समझ पा रहे होंगे। और साथ ही आप किलो के लिए माइनस, किलो के लिए आप थ्री यूज़ कर सकते हैं, मेगा के लिए आप सिक्स यूज़ कर सकते हैं, माइक्रो के लिए आप सिक्स यूज़ कर सकते हैं और मेगा के लिए फोर यूज़ कर सकते हैं। और अमाउंट ऑफ सब्सटेंस इज, तो ऐसा यूनिट क्या है अमाउंट ऑफ सब्सटेंस का, तो ये आपका क्या हो जाएगा mole, option number A. Next select the odd out of the following measurement. तो यहाँ पर आपको ऑड आउट बताना है, तो यहाँ पर किलोग्राम, ग्राम, सेकेंड और मीटर दिया गया है। तो किलोग्राम, मीटर और सेकेंड आपका क्या है एसआई यूनिट है, एक टाइप का सिस्टम में यूज हो रहा है। और ग्राम आपका क्या है सीजीएस यूनिट का है, तो ऑप्शन नंबर बीस में ऑड हो जाएगा। नेक्स्ट आपका farad is a unit of, तो फैराड किसका यूनिट है, कैपेसिटेंस का यूनिट है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, कैपेसिटेंस याद रखना है। नेक्स्ट है the metric system is also called as, तो मैट्रिक सिस्टम को हम लोग क्या बोलते हैं, M K S system, option number B. What is the name of the physical quantity which are independent of each other, तो जो फिजिकल क्वांटिटी इंडिपेंडेंट होता है मीन्स उसको किसी का और हेल्प लेने का जरूरत नहीं पड़ता है, उसको हम लोग बोलते हैं फंडामेंटल क्वांटिटी। और जो किसी का हेल्प से होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, डिराइव क्वांटिटी। एग्जाम्पल के तौर पर आप लोग समझ सकते हैं लेंथ, लेंथ यानी हम लोग उसको मीटर में करते हैं, तो बस लेंथ का हो गया मीटर, तो ये आपका क्या हो गया फंडामेंटल क्वांटिटी हो गया। और अगर हम लोग वेलोसिटी का बात करते हैं तो इसमें क्या है लेंथ, वेलोसिटी क्या होता है डिस्टेंस यानी कि लेंथ पर यूनिट टाइम यानी कि सेकंड। तो दो फंडामेंटल यूनिट का हेल्प करके हम लोग वेलोसिटी को कर रहे हैं, तो ये क्या हो गया डिराइव्ड यूनिट या फिर डिराइव्ड क्वांटिटी। तो आई होप आपको क्लियर किया होगा। नेक्स्ट चलते हैं, what is the standard unit of length. तो स्टैंडर्ड यूनिट ऑफ लेंथ क्या है, मीटर है, ऑप्शन नंबर ए, जैसा कि मैंने पहले बताया था। नेक्स्ट आपका है which of the quantity consist of unit as KG metre per second. तो यहाँ पर केजी मीटर पर सेकेंड यानी कि केजी के लिए आप लोग क्या यूज़ करेंगे, एम, यानी कि मास के लिए एम यूज़, अ, केजी यूज़ करेंगे, और मीटर पर सेकेंड यानी कि वेलोसिटी का है तो एम भी। तो मोमेंटम का हम लोग क्या यूज़ करते हैं, एम भी यूज़ करते हैं, मास इंटू वेलोसिटी। तो बस आपको ऑप्शन नंबर बी यहाँ का राइट आंसर हो जाएगा। Which of the quantity consist of a unit as newton second, तो न्यूटन सेकेंड किसका यूनिट है, तो ये आपका है इंपल्स का, option number A. Next which of the following quantity consist of unit as pascal, तो पास्कल आपका किसका है, पास्कल आपका प्रेशर का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आपका which of the following unit is a fundamental unit, तो आपको बताना कि फंडामेंटल यूनिट इसमें से कौन सा है। तो ये आपका यहाँ पर न्यूटन, एम्पियर, जूल और वाट दिया गया है। तो यहाँ पर न्यूटन, वाट और जूल ये क्या है, डिराइव क्वांटिटी या फिर डिराइव यूनिट है। यहाँ पर एम्पियर आपका फंडामेंटल यूनिट हो जाएगा, option number B. Next which of the following quantity consist of SI unit of hertz, तो कौन सा क्वांटिटी का आपका ऐसा यूनिट है, हर्ट्ज है? तो हम लोग को पता है फ्रीक्वेंसी है। चलिए ऑप्शन नंबर, ऑप्शन में देखते हैं, बाकी का ऑप्शन में फ्रीक्वेंसी आपको मिल जाएगा, वो आपका हर्ट्ज का ऐसा यूनिट होगा। सो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं फ्रीक्वेंसी ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है। नेक्स्ट आपका है which of the quantity consist of SI unit as candela. तो कैंडेला किसका ऐसा यूनिट है? तो हम लोग को पता है ये किसका है, लुमिनियस इंटेंसिटी, जो कि सप्लीमेंट्री आपका क्वांटिटी में आता है। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका है what is the SI unit of mass, length and time respectively. तो एसआई यूनिट में मास, लेंथ और टाइम का क्या हो जाएगा? मास का आपका हो जाएगा केजी, लेंथ आपका हो जाएगा मीटर और टाइम आपका हो जाएगा सेकंड। तो ये आपका ऑप्शन नंबर कहाँ दिया गया? जी हाँ, ऑप्शन नंबर डी में। तो डी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है how many fundamental units are there. तो यहाँ पर आपको बताना कितना फंडामेंटल यूनिट्स है। तो ये आपका क्या है, सेवन फंडामेंटल यूनिट्स है। यहाँ पर साइड में आपको आंसर दिख रहा हो तो लेकिन आपको उसको इग्नोर करना है और क्वेश्चन को ध्यान में रख के आपको आंसर अपने माइंड में सोचना है, तभी आप अगर नहीं आ रहा होगा तो आप लोग को याद हो जाएगा। नेक्स्ट है what is the formula of momentum. तो मोमेंटम को हम लोग का फॉर्मूला क्या है? सिंपल है, मास इंटू वेलोसिटी। तो ऑप्शन नंबर बी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है what is SI unit of angle. तो एंगल को हम लोग कौन से एसआई यूनिट में मेजर करते हैं? तो इसको हम लोग बोलते हैं रेडियन। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। Next, which of the following is a common unit of a physical quantity in MKS and SI system. तो यहाँ पर कॉमन यूनिट कौन सा है जो कि एमकेएस और एसआई यूनिट्स में सेम होता है? तो जूल पर सेकेंड, ये यूनिट आपका कॉमन है। Next fundamental unit which is common in FPS and MKS. तो एफपीएस भी एक टाइप का सिस्टम है और एमकेएस भी है। तो कॉमन यूनिट क्या है? सेकेंड है। तो सेकेंड टाइम को हम लोग सेकेंड में ही लेते हैं हर जगह मेनली। तो एफपीएस और एमकेएस में हम लोग सेकेंड ही लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एफ से आपका शायद फुट हो जाएगा, पी से पाउंड और एस से सेकंड हो सकता है, ठीक है। तो इसी प्रकार मीटर, केजी और सेकंड, तो सेकंड आपका दोनों में सेम है तो कॉमन हो गया, तो option number B. Which of the following is unit of length. तो लेंथ का आपका कौन सा यूनिट है? तो ये आपका क्या हो जाएगा? Light year. लाइट ईयर आपका क्या है? लेंथ का है, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना, option number D. Which of the following is a unit of energy. तो एनर्जी का यूनिट क्या है? तो एनर्जी का यूनिट तो जूल है, जो कि यहाँ पर नहीं दिया गया है, तो यहाँ पर हो जाएगा नन ऑफ दिस. नेक्स्ट आपका ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है, which of the following is not a unit of power. तो पावर का यूनिट कौन सा नहीं है? तो यहाँ पर वाट आपका पावर का यूनिट है, जूल पर आवर आपका पावर का यूनिट है, न्यूटन मीटर पर सेकेंड आपका पावर का यूनिट है, लेकिन न्यूटन पर सेकेंड ये आपका पावर का यूनिट नहीं हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी।
The physical quantity having unit of mass is, तो कौन सा फिजिकल क्वांटिटी है जहाँ पर यूनिट आपका मास यूज हो रहा है, तो ये आपका क्या है, इनर्शिया, ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि आपका इनर्शिया का फॉर्मूला तो पता ही होगा। ठीक है, फोर्स सेकेंड होता है और फोर्स में आपका क्या होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन, तो मास आपका यूज हुआ। नेक्स्ट है which of the quantity consist of a unit as newton per metre square, तो फोर्स पर यूनिट एरिया उसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्रेशर, तो प्रेशर आपका राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका है which of the following system is a British system, तो ब्रिटिश सिस्टम आपका क्या है, एफ पी एस, ये सिस्टम आपका ब्रिटिश सिस्टम है, तो ये बात आपको ध्यान रखना है। साथ ही सी जी एस को आप फ्रेंच सिस्टम बोल सकते हैं और एम के एस को भी। तो ये आपका यूनिट एंड मेजरमेंट से।